कि idea is no one's monopoly. Fail कभी business नहीं होता, फेल तो केवल business करने की स्ट्रेटेजी होती है। एक business की सफलता उसके ग्राहकों पर निर्भर करती है। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, किसी भी business को डेवलप करने के लिए तीन महत्वपूर्ण मेथड होते हैं। कई लोग ऐसा business करते हैं जो business उनकी जनरेशन से ट्रांसफर होकर उनके पास आया है, मतलब हम पेरेंटल business करते हैं। और जब हम पेरेंटल business करते हैं तो हमें business करने के मेथड, सीक्रेट फार्मूलाज हमारे पेरेंट्स से मिलते हैं, हमारे पूर्वजों से मिलते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, वो उस तरह के business को करने के लिए उस समय पर सबसे बेस्ट मेथड होते हैं, वही मेथड अपने आने वाली जनरेशन को सिखाते हैं। लेकिन इसमें एक छोटी सी त्रुटि है, एक छोटी सी कमी है, और वो कमी ये है कि आप जब उस समय के बेस्ट मेथड को अपने business में इंप्लीमेंट करते हैं तो कहीं ना कहीं आप business को पुराने मेथड से करते हैं। इसीलिए ज़रूरी है आपको business करने के नए तरीकों को सीखना, समझना और अपने business में इंप्लीमेंट करना। business को डेवलप करने का जो दूसरा मेथड होता है, उस मेथड में ज़्यादातर वो business आते हैं जो फर्स्ट जनरेशन business होते हैं, मतलब उस business को आपने खुद डेवलप किया है। और जब आप अपने business को खुद डेवलप करते हैं तो उसको सीखने के लिए या तो आप अपने कॉम्पिटिटर को फॉलो करते हैं या केवल उन्हीं स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करते हैं जिनमें निरंतर परिवर्तन करके आपने लाभ कमाया है। मतलब कुछ स्ट्रेटेजी जो आपको इंस्टेंट बेनिफिट देती हैं उसको आप इंप्लीमेंट करते हैं, और जो स्ट्रेटेजी आपको बेनिफिट नहीं देती उसको आप छोड़ देते हैं। और business को सीखने का जो तीसरा मेथड है वो मैं आपको इस वीडियो के अंत में बताने वाला हूं। फ्रेंड्स, आज हर बिजनेसमैन अपने business में अपार सफलता हासिल करना चाहता है, लेकिन केवल मटेरियल को प्रोड्यूस करना और ठीक तरीके से sale करना ही business को स्केल अप करने के लिए काफी नहीं है। ये काम तो एक सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन भी कर लेता है। जरूरत है business की स्ट्रेटेजी, उसके मैनेजमेंट को समझने की। और अगर आप ये सोचकर business शुरू करते हैं कि मेरा काम तो केवल sale करके पैसा बनाना है, तो कभी भी आप अपने business को स्केल अप नहीं कर पाएंगे। business को स्केल अप करने के लिए आपको कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत अपने business में इंप्लीमेंट करने होंगे। अगर आप अपने business को एक्सपोनेंशियल ग्रोथ तक लेकर जाना चाहते हैं तो आपको business से संबंधित इन पहलुओं पर ध्यान देना होगा। Number one, develop the skill of management. Business को डेवलप करने के लिए आपको अपनी मैनेजमेंट स्किल्स को डेवलप करना होगा। अगर आप केवल लोगों का मैनेजमेंट करने की कला सीख जाएं तो वो मैनेज्ड पीपल आपके पूरे business में money, machine, micro and macro management को संभाल लेंगे। इसीलिए सबसे महत्वपूर्ण है मैन मैनेजमेंट समझने की।
क्योंकि मैनेज पीपल आपके business को आसानी से मैनेज कर देंगे। ऑलवेज बी क्रिएटिव। अपने business में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हासिल करने के लिए और कंपटीशन से सदा बाहर रहने के लिए जरूरी है हमेशा क्रिएटिव रहें, रचनात्मक रहें, ऐसे तरीकों को खोजें जिससे आप अपने business को कंपटीशन से तो बाहर रख सकते हैं और साथ ही साथ अपार सफलता हासिल कर सकते हैं। महान बिजनेस लीडर धीरूभाई अंबानी जी ने कहा कि idea is no one's monopoly. Idea पर किसी का एकाधिकार नहीं है। जो आइडिया, जो विचार आपके मन में आए उस पर काम जरूर करें, वरना एक दिन दूसरे की सफलता को देखकर आप कहेंगे कि यह आइडिया तो मेरा था। And the next, stay focused. ध्यान रखिए, जो business आप कर रहे हैं, जिस तरह का business आप कर रहे हैं, वो कोई यूनिक business नहीं है। उस तरह के business करने वाले हजारों और लाखों लोग हैं। इसीलिए जरूरत है आप अपने लक्ष्य के प्रति केंद्रित रहें, फोकस्ड रहें और उसे प्राप्त करने के लिए निरंतर प्रयास करें। और हाँ, एक महत्वपूर्ण बात, फेल कभी business नहीं होता, फेल तो केवल business करने की स्ट्रेटेजी होती है। और जब आप फोकस्ड रह के निरंतर अपनी स्ट्रेटेजी में परिवर्तन करेंगे तो एक दिन आपको आपके business में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ जरूर मिलेगी। And the next, customer first. एक business की सफलता उसके ग्राहकों पर निर्भर करती है और जब आप अपने business में सेटिस्फाइड कस्टमर का बैंक निरंतर बढ़ाते जाएंगे तो आपके सेटिस्फाइड कस्टमर आपको एक ब्रांड बना देंगे। इसीलिए आपके business का फर्स्ट मोटिव एक क्वालिटी प्रोडक्ट या क्वालिटी सर्विस के द्वारा सेटिस्फाइड कस्टमर की संख्या में वृद्धि करने का होना चाहिए। एनालाइज योर कॉम्पिटिटर्स. ध्यान रखिए, business में सफलता के लिए प्रतिस्पर्धियों का अध्ययन करना बहुत जरूरी है। इसलिए हमेशा प्रतिस्पर्धियों द्वारा अपनाई गई स्ट्रेटेजी का निरंतर विश्लेषण करें और जानने का प्रयास करें कि वो कौन सा बेस्ट मेथड है जहां आप कंपटीशन में सफलता हासिल कर सकते हैं। ध्यान रखिए, जीतेगा वही जो सबसे अलग, पहले और निरंतर करेगा। और अब मैं आपको बताता हूं वो तीसरा मेथड, क्योंकि वीडियो के शुरुआत में मैंने आपको दो मेथड बताए थे और वो तीसरा मेथड है business की ट्रेनिंग्स। आप business training program, business workshop, business meeting में जरूर जाएं, अपने business में Mentor बनाएं, क्योंकि एक Mentor की गाइडलाइंस को फॉलो करके उसके मार्गदर्शन पर चल के आप अपार सफलता हासिल कर सकते हैं। आप सभी बिजनेसमैन के लिए हमने डेवलप किया है A B C D business, anybody can develop business. एक ऐसा ट्रेनिंग प्रोग्राम जहां पर आप अपने business में इंप्लीमेंट करते हैं और शेक हैंड सपोर्ट के साथ हम आपको आपके business के डेवलपमेंट के लिए हमेशा हेल्प करते हैं। ट्रेनिंग प्रोग्राम से संबंधित अगला फ्री सेमिनार कब और कहां होने जा रहा है उसकी जानकारी के लिए दिए हुए बोर्ड नंबर पर कॉल करें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।